नमस्कार, स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. और आज जो तीन मुद्दे मैं आपके साथ लेकर आया हूं, मुद्दा नंबर एक, MadhyaPradesh, Rajasthan, Chhattisgarh के चुनावों में प्रशासन और चुनाव आयोग का खुला पक्षपात भाजपा के पक्ष में। मुद्दा नंबर दो, Uttrakhand tunnel से 41 मजदूर निकले, देश ने राहत की सांस ली, मगर GodiMedia का शर्मनाक खेल प्रधानमंत्री NarendraModi के महिमा मंडन में। और मुद्दा नंबर तीन, देश के उपराष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री NarendraModi को युग पुरुष ही नहीं बताया, महात्मा गांधी के बराबर खड़ा कर दिया, यानी कि संवैधानिक मर्यादाओं की तमाम हदों को पार कर दिया। शुरुआत हम करना चाहेंगे चुनावों से। जैसा कि आप जानते हैं, तीन दिसंबर को नतीजे आने वाले हैं, मगर इन चुनावों में अगर एक चीज दिखाई देती है दोस्तों कि किस तरह से प्रशासन ने खुलेआम भाजपा का साथ दिया। मिसाल आपके सामने है कि किस तरह से पोस्टल बैलेट्स को खोला जाने लगता है, तमाम नियमों को दरकिनार करके। Congress के कार्यकर्ता उस मंजर को कैद कर लेते हैं अपने कैमरे में। बात वहां नहीं रुकती है। MadhyaPradesh के मंत्री हैं गोविंद राजपूत। गोविंद राजपूत जो हैं वो अपना खर्चा कम दिखाने के लिए कलेक्टर के साथ साठगांठ करते हैं। ये सारी चीजें हो रही होती हैं। दूसरी तरफ विपक्ष ये तमाम मुद्दे लेकर चुनाव आयोग के सामने जाता है, मगर चुनाव आयोग कुछ नहीं करता है। उल्टा विपक्ष के नेताओं को नोटिस जारी किया जाता है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे Urmilesh से।
देखिए अभिसार, मैं समझता हूं कि इसके लिए सिर्फ और सिर्फ अगर कोई एक संस्था जिम्मेदार है तो वो भारत का निर्वाचन आयोग है, क्योंकि अगर निर्वाचन आयोग जो इंजन है पूरे के पूरे चुनाव प्रणाली का, चुनाव की प्रक्रिया का, अगर वो ठीक होता है तो नीचे की सारी मशीनरी दुरुस्त हो जाती है। टीएन सेशन के दौरान हम ये देख चुके हैं। अब सवाल इस बात का है कि जो बालाघाट की घटना है उस पर एक लाइन में जरूर कहना चाहूंगा कि दो केवल नीचे के कर्मचारियों को सस्पेंड किया गया, लेकिन जो कलेक्टर है रिटर्निंग ऑफिसर उस पर कुछ भी नहीं हुआ। तो यह बताता है कि मिली भगत कितनी स्ट्रांग है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार देखिए, एक बात जो 2014 के बाद से एक नया नॉर्मल बन गई है भारतीय लोकतंत्र का, उसका ये नमूना है कि सारा तंत्र, सारी जो मशीनरी है, उसकी जो निष्पक्षता है वह सब दांव पे लग गई है। और चुनाव जीतने के लिए, यहां जब मैं बोलती हूं चुनाव जीतने के लिए, यानी भाजपा को जितवाने के लिए सारा तंत्र पूरी बेहियाई के साथ खड़ा नजर आता है और कहीं से भी ना कोई अकाउंटेबिलिटी है, ना कोई शर्म हया बाकी है।
भाजपा सत्ता में आए, इसके लिए सारे लोग पूरी बेशर्मी के साथ काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
आजाद भारत के इतिहास में भाजपा जैसी कोई पार्टी नहीं रही जिसने इस तरह से संवैधानिक मर्यादाओं की धज्जियाँ उड़ाई हैं। जीत के लिए कुछ भी करने को तैयार है। इसीलिए चुनाव आयोग पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला इसलिए जरूरी था कि आयुक्तों की नियुक्ति में सरकार का पलड़ा भारी नहीं होना चाहिए, जिसे मोदी सरकार ने पलट दिया था, जिससे आप समझ सकते हैं ये सारा खेल कैसा है। भाषा, हमने देखा वो वायरल वीडियो जिसमें पोस्टल बैलेट्स खोले जा रहे हैं। मुझे अब चलिए उसमें गड़बड़ हुई नहीं हुई, कम से कम ये वो वीडियो है जो सामने आया, जो देश ने देखा। पर्दे के पीछे क्या-क्या हो रहा है हम नहीं जानते, मगर सबसे शॉकिंग गोविंद राजपूत की जो मिसाल मैं दे रहा था, MadhyaPradesh के मंत्री हैं, उन्होंने कलेक्टर से बात कर दी कि भैया मेरा खर्चा ज्यादा हो गया है, तो हाँ हाफ कर दीजिए।
हाफ कर दीजिए।
<laughs> तो जो क्वालिस की गाड़ियाँ हैं या स्कॉर्पियो की गाड़ियाँ हैं, दिन में खर्चा 2400 है, उसे 1200 कर दिया है। मतलब वो जैसे कहते हैं ना, सैया भय कोतवाल तो डर काहे का, मतलब कुछ भी करो तुम्हें कोई नहीं छू सकता।
जी। हम्म, और देखिए इस ये सारी चीजें बिल्कुल सही कहा अभिसार आपने कि ये सारे तथ्य वे हैं जो हमारे सामने आए हैं। अब आप सोचिए कि जहाँ पर वीडियो लोग नहीं बना पाए या जो पर्दे के पीछे के खेल हैं वो जिस तरह से चल रहे होंगे, उससे एक बात साफ है अभिसार कि इन सबको डर भी नहीं है। मैं तो MadhyaPradesh में थी जिस समय केंद्रीय मंत्री तोमर के संदर्भ में तमाम वीडियो सामने आ रहे थे और मजाल है कि एक व्यक्ति, भाजपा का स्पोक्स पर्सन, भाजपा का स्थानीय नेता, उस पर मुँह खोल पाए।
हम्म
और प्रधानमंत्री जी नहीं, और प्रधान और प्रधानमंत्री जी वहीं चुनाव प्रचार कर रहे थे।
नहीं, और मीडिया भी तो नहीं पूछ रहा है, मीडिया भी नहीं पूछ रहा है। हम्म
इससे ये पता चलता है कि जो भाजपा का भ्रष्टाचार है, ये जो सारे उदाहरण आप बता रहे हैं, ये भ्रष्ट आचरण है, करप्ट प्रैक्टिसेस हैं जिसके तहत सजा होनी चाहिए।
हम्म बिल्कुल। हम्म
सवाल है कि किसने खोली, किसके कहने से?
हम्म
ऐसे ही थोड़ा होता है कि आप पोस्टल बैलेट खोल देते हैं, ऐसे ही थोड़ा है कि आपको ये कॉन्फिडेंस है कि आप डीएम के पास जाएँगे, कहेंगे सर मेरा हाफ कर दीजिए।
हम्म हाँ।
ये सारा जो चुनाव प्रचार में दिखाई दे रहा वो भी तब जबकि भाजपा के पास अकूत पैसा है। मैं तो पाँच राज्यों में ग्राउंड पे जाके देख चुकी हूँ कि आप तुलना ही नहीं कर सकते हैं
हम्म भाषा भाषा आपके पास अकूत पैसा है मगर लालच की कोई हद थोड़ना है। और बिल्कुल Urmilesh जी, गिरीश मिश्रा, दीपक आर्य, ये वो दो कलेक्टर्स हैं जिनके चलते ये काम हुआ।
और सत्ता के लिए।
हम लगातार देख रहे हैं, आपको याद होगा बिहार के चुनावों में भी पाँच छह सीटों में खबरें आ रही थी कि आरजेडी जीत गई और फिर आखिरी लम्हे में क्या खेला हुआ कोई नहीं जानता।
इन कलेक्टर्स की एक अहम भूमिका होती है, खासकर जो करीबी मुकाबला होता है चीजों को पलटने में, और खासकर अगर आपका प्रत्याशी, विपक्ष का प्रत्याशी कोई बहुत ज्यादा जागरूक ना हो, ये अपने आप में कितना खतरनाक है, किस तरह का इंडोक्ट्रिनेशन इन कलेक्टर्स का हो गया है, जो कहने को गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं मगर पार्टी विशेष के प्रवक्ताओं की तरह काम करते हैं।
देखिए, आपने बिहार का जिक्र किया तो मुझे याद आती है एक घटना कि एक किसी जिले में शक्ति यादव नाम के एक उम्मीदवार आरजेडी के थे, उनको बाकायदे कलेक्टर ने फ़ोन किया क्योंकि वो जा चुके थे वहाँ से घर आराम से, क्योंकि उनको मालूम था कि वो जीत रहे हैं, कि भाई आ जाओ, डिक्लेयर हो गया है, अब आप ले जाइए सर्टिफिकेट जीत की।
हम्म। हम्म।
और जब वहाँ पहुँचे तो हार गए थे। <laughs> ऐसा भी हुआ है, मुकदमा शायद चल रहा है हाई कोर्ट में।
हम्म।
तो ऐसा हुआ है और होता रहा है और कई जगहों पर ऐसा आ, हो रहा है इस बार भी। लेकिन अब कितना प्रकाश में आ पाएगा, हो सकता है कि डिक्लेरेशन के बाद आवे, चुनाव के बाद, तो कोई नहीं जानता कि भाई इस डेमोक्रेसी का क्या हाल है। और देखिए, दुनिया में शायद ही कोई सभ्य लोकतांत्रिक देश होगा, कोई भी सभ्य लोकतांत्रिक, जहां पर इलेक्शन के बाद जहां ईवीएम्स रखी जाती हैं या जहां बैलेट बॉक्स की व्यवस्था है वो जो रखा जाता है, वहां विपक्ष के लोग पहरा देते हो रात में और दिन में। <laughs> ऐसा दुनिया का देश सिर्फ
This is
digital India,
एकमात्र
shameful.
digital India के दौर में,
एकमात्र अपना भारत है,
ये भारत के लिए शर्मनाक है।
हाँ,
अपना भारत है, क्योंकि लोगों को प्रशासनिक मशीनरी पर, चुनाव आयोग की मशीनरी पर भरोसा नहीं है। लोग एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में पहरा दे रहे हैं विपक्ष के, ये आश्चर्यजनक है।
हम्म।
और ईवीएम्स पकड़ी जाती हैं।
और हम कहते हैं कि हम विश्व गुरु हैं लोकतंत्र के, हम अपने को दावा करते हैं कि विश्व गुरु हैं, तो मतलब आप क्या कहेंगे इस
बिल्कुल
और देखिए,
भारत?
बिल्कुल।
ब्यूरोक्रेसी की बात की अभिसार मैं एक चीज और जिक्र कर दूं कि क्यों नहीं होगा। आप ब्यूरोक्रेट्स को बोल रहे हैं कि आप अपनी योजनाओं को, सरकारी योजनाओं को तमाम जगहों पे जाके रथ में बैठकर आप चुनाव प्रचार करेंगे।
नहीं नहीं, ब्यूरोक्रेट्स ही नहीं, भाषा सेना को भी।
जी,
सबसे शॉकिंग बात है जो जिक्र किया जा रहा है यहां पर, सैनिकों को कहा जा रहा है कि आप जब छुट्टी पे जाएं तो सरकार की उपलब्धियां सेना को नहीं बख्शा आपने।
मतलब सेना हो गई और, और नहीं, कलेक्टर्स नहीं, ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल तक के लोगों को कहा गया है कि आप रथ में बैठ के जाएंगे और आप प्रचार प्रसार करेंगे, यानी वो आपके पर्सनल एजेंट्स के तौर पर काम कर रहे हैं।
कलेक्टर्स की क्या मिसाल है यहां पे? हम्म। अमृतकाल, न्यू India. हाँ नहीं, नहीं भाषा यही नहीं, ये देखिए मेरे को यहां चिंतित करने वाली बात क्या दिखाई दे रही है कि देखिए ये तो है ही, और मैं इस पर प्रतिक्रिया दोनों से बहुत त्वरित चाहूंगा आप दोनों से।
अमृतकाल जी, तो ये एक बहुत चिंता का बात है।
भाषा, सबसे पहले आपसे, आप सोच सकते हैं कि लोकसभा चुनावों में जब यहां MadhyaPradesh में खुला खेल फर्रुखाबादी चल रहा है, आप सोचिए लोकसभा चुनावों में क्या होगा।
देखिए, लोकसभा चुनाव के लिए अगर विपक्ष बहुत मजबूत टीम नहीं बनाता तो जिस तरह की तैयारी है, जिस तरह से सारा का सारा सिस्टम, Urmilesh जी चुनाव आयोग की बात कर रहे हैं, मैं तो कह रही हूं कि कंप्लीट सिस्टम एक तरह से हाईजैक्ड है, जहां आपको लीगल मदद नहीं मिल सकती।
हम्म।
चुनाव आप दरवाजा खटखटाएंगे कि किसका, पुलिस का खटखटाएंगे, आप एडमिनिस्ट्रेशन का खटखटाएंगे, आप बाद में जाके न्यायपालिका का खटखटाएंगे, कहीं कोई सुनने वाला नहीं।
हम्म। कोई नहीं सुनने वाला है, कोई सुनवाई नहीं है।
तो जनता जनार्दन पर ही भरोसा करना पड़ेगा कि वही अपने मतों की रक्षा करे।
सबसे शॉकिंग बात, विपक्ष डेलीगेशन लेके जाता है, शिकायत करता है, मगर साहब मजाल है चुनाव आयोग सुन ले।
एक पनौती वाले बयान पर आपने नोटिस दे दिया, बवाल कर दिया, मीडिया के जरिए आपने उस मुद्दे को उठा दिया, मगर प्रधानमंत्री फांसी लगाने तक की बात करते हैं साहब। इतना गंभीर आरोप, उस पर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं Urmilesh जी। प्रधानमंत्री जो हैं मूर्खों का सरदार कहते हैं, और ये सब तमाम चीजें तो हैं जो हमारे सामने उभर कर आ रही हैं। एक लोकतंत्र में मीडिया सत्ता पक्ष की या जो पॉलिटिकल पार्टी शामिल है उसकी धज्जियाँ उड़ा देता है, मगर ये मुद्दे चर्चा में ही नहीं आते हैं Urmilesh जी।
देखिए, ऐसा है कि मैं समझता हूँ कि जिस मुल्क में अगर प्रशासन पूरी तरह अंधा हो जाए इस तरह से कि वो एक पार्टी विशेष के लिए काम करना शुरू कर दे, संवैधानिक संस्थाएँ बिल्कुल गुलाम बन जाए, उस देश में जहाँ की मीडिया बिल्कुल आ, मीडिया न रह जाए, खासकर टीवी पुरम की बात मैं कर रहा हूँ, वो बिल्कुल ढोलक बजा रहा है, मृदंग बजा रहा है सत्ता के लिए।
हम्म।
कोई, मैं तो मानता ही नहीं कि टीवी पुरम को हम मीडिया मानना चाहिए, हमें तो मानना चाहिए कि ये टूल किट है।
हम्म।
ऐसे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ का भरोसा किया जा सकता है कि जनता इतनी उस देश की जागृत हो जाए कि वो तमाम इन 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 षड्यंत्रों को आ, आ, बिल्कुल रिजेक्ट कर दे, इनको पर्दाफाश कर दे और आगे बढ़ जाए।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन दुखद यह है कि हमारे देश में जो नॉर्थ India हिंदी भाषी क्षेत्र है, वहाँ जनता में इतना इतना ज़्यादा टीवी पुरम का आ, असर है कि वो गलत को सही और सही को गलत
हम्म। हम्म। असर है, ब्रेन वॉश्ड हैं।
लेकिन ये चुनाव कुछ रास्ता दिखाएँगे, ये चुनाव कुछ रास्ता दिखाने चाहिए।
समझने लगी है। अब पता नहीं, ये तो देखना होगा।
भाषा, यहाँ पर एक और चीज है, भाजपा का चुनाव प्रचार ही नहीं खत्म होता है। हाँ, चुनाव प्रचार खत्म हो गया, प्रधानमंत्री पहुँच जाते हैं Tejas उड़ाने। मीडिया कहता है कि प्रधानमंत्री उड़ा रहे हैं, ठीक है, प्रधानमंत्री जो तस्वीरें डालते हैं उसमें पायलट की तस्वीर नहीं है, उनकी तस्वीर है।
AmitShah AmitShah जी AmitShah जी कल बंगाल में थे।
बंगाल पहुँच गए, सीए का उन्होंने जिन्न एक तरह से जगा दिया फिर से।
हम्म। क्योंकि आज वोट पड़ना है तेलंगाना में।
वेंकटेश्वर आप जाते हैं श्री वेंकटेश्वरा का दर्शन करने, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री। इनका चुनाव प्रचार नहीं खत्म होता, सबसे शॉकिंग है।
और देखिए पाँच राज्यों के चुनाव हुए हैं, आज वोट पड़ रहा है तेलंगाना में, सब जगह सिर्फ और सिर्फ मोदी जी हैं। तो प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री, और मुझे लगता है आने वाले दिनों में कॉरपोरेशन का भी जो चुनाव होता है, दिल्ली में भी उन्हीं का चेहरा था, तो नीचे से लेकर ऊपर तक सिर्फ एक चेहरे का भरोसा है।
हम्म। जी। हम्म।
और सबसे रणनीति इन्होंने जो बनाई है कि जिस दिन मतदान होना होता है उस दिन एक बड़ा इवेंट होता है जिसका लाइव कवरेज होता है, ताकि चौदह से 2014
नहीं, वो तो 2019 से ही हो रहा है, उससे पहले से ही हो रहा है।
कई बार
से
हाँ,
केदार कई बार केदारनाथ चले जाते हैं मोदी
2014 हाँ हाँ,
केदारनाथ, हाँ,
जी।
तो ये ये मुझे लगता है कि ये ट्रेंड है। लेकिन इसमें खतरनाक यही है कि जितने तंत्र हैं, जो चेक एंड बैलेंस का खेल होता है, लोकतंत्र मतलब चेक एंड बैलेंस, कोई भी इतना ताकतवर ना हो जाए कि दूसरे की आवाज ना सुनाई दे, उसे ध्वस्त करने पे भारतीय जनता पार्टी का पूरा का पूरा शासन और मोदी सरकार उतारू है।
हम्म। हम्म। चलिए, जिक्र किया था यहाँ Urmilesh जी ने मीडिया के किरदार का। उत्तराखंड से हमारे 41 मजदूर सुरक्षित बाहर निकले, देश ने राहत की सांस ली और सबसे अच्छी बात, टीम India का प्रयास दिखा। जो रैट माइनर्स थे, यानी कि जो मजदूर उन्हें बचाने गए थे, उनमें हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, मुन्ना कुरैशी भी था, अंकित भी था, तमाम लोगों ने मिलकर उनकी जान बचाई। मगर वो जैसे ही बाहर निकले तब एक टूल किट के अंतर्गत मीडिया निशाना साधने लगा विपक्ष पे। यह मिसाल देखिए जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। ये वो तमाम GodiMedia के जो सम्मानित हैं, वो ये कह रहे थे कि विपक्ष ये दुआ कर रहा था कि ये ऑपरेशन फेल हो जाए। यानी कि पहली बात, Uttrakhand tunnel का ये, ये घटनाक्रम क्यों हुआ, सरकार से सवाल ना करो, मगर न सिर्फ फिर उसके बाद प्रधानमंत्री का महिमा मंडन करो, बल्कि विपक्ष को गाली दो जो कि सवाल उठा रहा है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करेंगे भाषा से।
अभिसार, ये जो पूरा घटनाक्रम है ये भयानक दुखद है, क्योंकि ये मौका है मीडिया से सवाल पूछने का जिन्हें वो हीरो बना रहे हैं, चाहे वो मोदी जी हों या धामी जी हों जो मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के, उनसे सवाल पूछने का कि यह सुरंग इस तरह से क्यों बनाई जा रही थी, यह जो कंपनी है इसके खिलाफ कोई केस क्यों नहीं हुआ, इस कंपनी के क्या लिंक हैं बड़े उद्योगपतियों से। ये सारे सवाल पूछने के बजाय जिनसे सवाल पूछने हैं उनको आप हीरो बनाकर एक बहुत ही निचले स्तर की पीआर एजेंसी में तब्दील हो गया मीडिया का ये पूरा का पूरा खेमा, जो सिर्फ और सिर्फ मोदी गुणगान में भरोसा करता है। अभिसार, क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि हर बड़ी घटना के बाद एक टूल किट जारी होता है, जनता भी ये देख रही है। जो तमाम मिसाल मैंने आपके सामने GodiMedia के पत्रकारों की पेश की, सबकी भाषा एक ही है। सब यही कह रहे हैं कि साहब वर्ल्ड कप में इन्होंने प्रधानमंत्री को गाली दी, वर्ल्ड कप में हार को लेकर, अब ये लोग यही उम्मीद कर रहे थे कि भाई उत्तराखंड में भी यही होगा। यानी कि असफलताओं पर सरकार से सवाल न किया जाए और जहां पर सरकार मुश्किल में होगी, प्रेशर में होगी, वहां पर विपक्ष को खलनायक के तौर पर पेश कर दिया जाए। यही इनका टूल किट है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगे Urmilesh.
देखिए, मंगलवार की रात से लेकर और बुधवार के सुबह तक, बल्कि दोपहर तक मैं देख रहा था कि बताया गया कि सरकार, जो लोग हैं सरकार में बैठे, कैसे वो फरिश्ते की तरह लोगों को बचाने आए, उन्होंने मेहनत की, उनके कारण, उनके निर्देशों पर लोगों की जान बची है। क्या गजब का गुणगान हुआ। लेकिन असलियत यह है अभिसार कि जो इस पूरे मामले के फरिश्ते हैं, इकतालीस लोगों की ज़िंदगी बची है जो, वो वाकई जो जैसा आपने कहा रैट माइनर्स हैं। और ये जो रैट माइनर्स हैं, बारह लोग, इसमें मुस्लिम हैं, दलित हैं और उत्पीड़ित समाज के लोग हैं। तो मजदूरों ने मजदूरों की जान बचाई, लेकिन नाम बड़े लोगों का हो रहा है क्योंकि मीडिया उनका है।
भाषा, आपको यह मुद्दा उठाना चाहिए जो मैंने कम से कम अपने शो में उठाया कि भाई आप एक टनल में हैं, आप फंस गए, तो ये नियमों का हिस्सा होता है कि अगर आप फंस गए तो वहां से एस्केप का रूट होना चाहिए। ये बहुत ही बेसिक चीज है। इस बुनियादी मुद्दे को मीडिया को उठाना चाहिए, उन्होंने नहीं उठाया।
जो कि नक्शा मिल गया, हमने दिखाया अपने प्रोग्राम्स में।
हाँ हाँ, नवयुग कंपनी, नवयुग कंपनी जो इसका निर्माण कर रही है, उसका एक और इतिहास रहा है।
हाँ
आपको याद है एक और दुर्घटना हुई थी जिसमें करीब शायद 40 लोग मारे गए थे।
जी,
इनका एक इतिहास रहा है। अरे भाई, ये बुनियादी सवाल है, उठाओ। प्रधानमंत्री ने उस पूरी घटना के दौरान जब तक वो बाहर नहीं आ गए थे एक शब्द नहीं कहा था। खैर, प्रधानमंत्री को तो इतिहास रहा है, मणिपुर में भी कुछ नहीं बोलते हैं, विपक्ष को ताना मारने के लिए वो लोग संसद में बोलते हैं। ये तमाम मिसालें उससे बचने के लिए इस तरह का अग्रेशन जो मैंने अभी अभी दिखाया अपने दर्शकों को।
जी, क्योंकि देखिए इससे एक बात बिल्कुल साफ है कि जिसकी जो मैंने कहा भी अभी सर कि जो लोग जिम्मेदार हैं, सवाल है चार धाम परियोजना जो बन रही है इसको लेके जो लंबे समय से सवाल उठ रहे हैं, इस टनल में एस्केप रूट क्यों नहीं था?
हम्म
भारत के अलावा कहीं पर भी ये घटना हुई होती इस तरह से जहां पर एस्केप रूट के बिना आपने इतनी बड़ी सुरंग बना दी जो कि नक्शे में है।
हम्म
अब लोग बोल रहे हैं कि नक्शे को लोग भूल गए, कंपनी भूल गई, लेकिन एक मामला दिखाएं जहां कंपनी के खिलाफ मिनिमम कार्रवाई हुई, कहीं कोई कार्रवाई नहीं हुई और शुरू में
हम्म। नहीं, मोरबी की मिसाल, मोरबी में तो पत्रकार ने, उस तिहाड़ रिटर्न पत्रकार ने जो लोग मारे गए थे
मोरबी
जी जी तो अभी आ, कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि अभी देखिए मैंने वही कहा, यहां जो लोग जिनसे सवाल पूछा जाना चाहिए, क्योंकि ये ड्रीम प्रोजेक्ट प्रधानमंत्री NarendraModi का है, तमाम विरोध के बावजूद ऑल वेदर रोड, इतने 10 किलोमीटर चौड़ी रोड किसकी वजह से बन रही है?
उस पर दोष मढ़ा था। हाँ। हम्म
और सवाल है कि टनल को बचाने के लिए आपने इतने दिन जो जाया किए, रैट माइनर्स को हीरो के तौर पे आप क्यों नहीं पेश कर रहे हैं, क्यों नहीं उनका प्रोफाइल पेश कर रहे हैं, और क्यों नहीं ये प्रोफाइल पेश कर रहे हैं कि यह कंपनी क्या है?
हम्म बिल्कुल। हम्म
अभी तक किसी और अगर प्रदेश में हुआ होता जहां विपक्ष की सरकार है तो आपको लगता है इसी तरह की रिपोर्टिंग हो रही होती।
हाँ। हम्म
और जो लोग ट्वीट कर रहे हैं अभिसार, दिल्ली से कितना दूर है?
हम्म
नौ दिन तक ये लोग इंतजार करते रहे क्योंकि मोदी जी भी इंतजार कर रहे थे कि वर्ल्ड कप भारत को मिल जाए, उसके बाद गुणगान हो।
हम्म हम्म
नौ दिन तक इस मीडिया के तमाम लोग जो आज ट्वीट आपने दिखाए हैं, एक ने भी एक स्टोरी नहीं की।
हम्म। Urmilesh जी, ये तो शुक्र है यहां पर मीडिया को या भाजपा के संस्कारी प्रचार तंत्र को कोई मुस्लिम विलेन नहीं मिला। यहां जो हीरोज थे, चाहे मुन्ना कुरैशी हों, इन लोगों ने अपनी जान पर खेल के बाजी लगाकर रैट माइनर्स, जिसका हम जिक्र बार बार कर रहे हैं, बचाया। बल्कि आपको याद है बालासोर में इस प्रचार तंत्र ने एक मुस्लिम जो है स्टेशन मास्टर ढूंढ लिया था, उसे विलन बनाने की कोशिश की,
एक मुस्लिम
एक दरगाह ढूंढ ली थी,
दरगाह ढूंढ ली थी, जबकि एक, जबकि वो लोटस टेम्पल था।
या
तो यहां तो शुक्र है उन्हें मुस्लिम विलन नहीं मिला। यहां जो हीरो था वो मुसलमान थे। ऑफकोर्स सिर्फ मुसलमान नहीं था, अंकित भी था, देवेंद्र भी थे, हिंदू दोनों थे। मगर यहां पर वो भावना थी जिसके चलते देश चलता रहा है। टीम India की भावना, जहां हिंदू मुसलमान दोनों एक साथ मिलकर जीत हासिल करेंगे।
26 घंटे
हाँ
देखिए देखिए
26 घंटे लगातार काम किया उन लोगों ने।
हाँ
देखिए मेरा कहना है कि अच्छा काम करने वाला किसी भी जाति का, किसी धर्म का, किसी बिरादरी का हो सकता है, लेकिन संजोग ऐसा है कि इस घटना में जो वाकई अच्छा काम करने वाले लोग हैं, जिन्होंने जान बचाई, भाई बारह चौदह दिन तक तो कुछ हो ही नहीं पाया, अत्याधुनिक मशीनरी के बावजूद, टॉप इंजीनियर्स के बावजूद, ऑस्ट्रेलिया से लेकर कहाँ कहाँ से स्पेशलिस्ट बुलाए।
हम्म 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 हम्म
अमेरिका की मशीन आई,
आपने आपने मध्यकालीन मध्यकालीन तौर तरीके से ये रैट माइनर्स ने अपना काम किया। अब आप कह सकते हैं कि ये क्या बात है भाई, लेकिन हमारी टेक्नोलॉजी उन्होंने ली, यानी भारत की पुरानी पारंपरिक टेक्नोलॉजी, उसके आधार पर वो उन लोगों तक पहुंचे, नई टेक्नोलॉजी वहां पहुंच नहीं सकी।
हम्म। हम्म।
और संजोग देखिए कि वे सारे दलित और मुस्लिम हैं, ऑल दलित एंड मुस्लिम, उत्पीड़ित समाज के लोग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसी जाति के लोग केवल रक्षक होते हैं, सभी जाति किसी धर्म के भी लोग हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
संजोग है कि इस घटना में वही लोग हैं।
हम्म।
शायद यह भी एक कारण हो सकता है कि टीवीपुरम में इनको इनको हीरो की तरह नहीं पेश किया गया, हीरो की तरह पेश किया गया कुछ ही लोगों को, बड़े लोगों को, और एक सवाल भी नहीं उठाया गया कि ये जो कंपनी निर्माण कर रही है, सरकार ने जो क्लियरेंस दिया वो तो मैं समझता हूं कि इन्वायरमेंटल क्लियरेंस को लेकर बहुत सारे सवाल उठे थे।
हम्म। हम्म।
मेरी स्वयं उत्तराखंड के कुछ इन्वायरमेंटलिस्ट से बात हुई है फोन पर, उन्होंने कहा कि इस रास्ते के बनाए जाने से पहले सीरियस कंसर्न रेज करते हुए बहुत सारे विशेषज्ञों ने ये बात कही थी, लेकिन उनको अनदेखी की गई है।
नहीं, विशेषज्ञ तो अब चुप हो गए हैं, अब तो बोलते ही नहीं है।
हाँ, और नहीं, उनकी उनसे पूछा भी नहीं जा रहा है।
हाँ।
हम्म।
जो इन, कुछ जेन्युइन जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं उनसे मीडिया पूछेगा तो बताएंगे, लेकिन मैंने देखा कि कुछ एक अखबारों ने उनकी बात छापी है, लेकिन मीडिया का बड़ा हिस्सा बिल्कुल नहीं छाप रहा है।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
आपने एक सवाल उठाया, भाई स्केप के लिए आपने तीन रूट सजेस्ट किए गए थे, एक भी नहीं बना।
हाँ। हम्म।
इस पर कौन सवाल, क्या इस पर एफआईआर होगा, क्या इस पे इसके खिलाफ कार्रवाई होगी, who are the responsible
हाँ। हाँ।
और
और जब
people?
अभी तक क्यों नहीं हुई?
विपक्ष नहीं, और जब विपक्ष
अभी तक नहीं हुई। मैं कह रही हूं अभी तक एक पैसा उस कंपनी से, एक अकाउंटेबिलिटी उस कंपनी से ना प्रशासन ने की और ना ही मीडिया ने पूछा।
हाँ। बिल्कुल।
और देखिए ये एक पैटर्न है, मोरबी में भी घटना हुई, लंबे समय तक उस कंपनी के खिलाफ कुछ नहीं हुआ।
हाँ। हाँ।
जब दबाव बढ़ने लगा मीडिया का, खासकर मतलब अंग्रेजी मीडिया ने सवाल उठाया, अखबारों ने उठाया, वेबसाइटों पे उठा, तब जाकर हल्की फुल्की कुछ बात हुई। एक और घटना हो गई, मोरबी के पुल के ध्वस्त होने के बाद एक और पुल वहां गिरा गुजरात में, नोबडी नोज, क्योंकि रिपोर्ट
हम्म। या
हम्म हम्म रिपोर्ट ही
ही नहीं होता है कि
हम्म हम्म।
नहीं होता।
भाई कि, कि भाई क्या हुआ।
नहीं, मैं एक तो पता है न सिर्फ ये घटनाएं होती हैं, बल्कि हमने बालासोर ट्रेन हादसा देखा जिसमें 300 लोग मारे गए थे। मैं नहीं भूला हूं, मीडिया के अंदर पत्रकारिता करने वाली ये बोल रही थी कि साहब हमारा रेल मंत्री तो बहुत पढ़ा लिखा है, इससे हम सवाल कैसे कर सकते हैं, इससे हम इस्तीफा कैसे मांग सकते हैं।
नहीं, और मोदी जी फोन पे बात कर रहे हैं, मोदी जी फोन पे हाल फोन पे बात कर रहे हैं, यही चल रहा था, फोन पे हाल चाल ले रहे हैं, फोन पे हाल चाल ले रहे हैं।
मैंने इतना पर्सनल होते पत्रकार फोन पे बात कर रहे हैं। हाँ, अच्छा, क्योंकि वो Uttrakhand tunnel के रेस्क्यू के बाद जो पूरा कवरेज था वही हमने Tejas की उड़ान के दौरान देखा, पूरा फोकस प्रधानमंत्री पर। ठीक है, मेक इन India वाले भावना को अगर प्रधानमंत्री प्रस्तुत कर रहे हैं तो वो मेरा पायलट कहां है?
हम्म।
हाँ, सिर्फ प्रधानमंत्री के चेहरे पर थे आप। वेंकटेश्वरा, वेंकटेश्वरा हमारे आराध्य हैं, मगर वहां पर क्या देखा हमने? कैमरामैन की दौड़ लगाई जा रही है, प्रधानमंत्री को कैप्चर किया जाके। हमने केदारनाथ में देखा कि पंडित को धक्का <laughs> दे दिया गया था कि कैमरे और प्रधानमंत्री के बीच में ना आए।
और देखिए एक बात और है, और एक बात और अभिसार, जो आपने अभी दिखाया स्क्रीन पे, दर्शकों ने देखा पढ़ा, इसमें जो मीडिया के लोग हैं वो बात ऐसे कर रहे हैं जैसे वो भाजपा के प्रवक्ता हैं।
ये वही टूल किट है। हम्म हम्म
वो पूछ रहे हैं कि विपक्ष खुश हो जाता, ये हो, It is criminal defamation वाला केस है ये तो।
अरे बिल्कुल।
कि आप ये कैसे बेहुदा चीजें कह सकते हैं कि देश के लोग, देश का विपक्ष इन नागरिकों की, अरे नागरिकों की चिंता वही कर रहा था, डेमोनाइज किया जा रहा है ना, और आप बता रहे कि वो लोग खुश हो जाते और वो लोग इसका इंतजार कर रहे थे, यानी आप एक माइंडसेट तय कर रहे हैं कि इस देश में सिर्फ मजदूरों की चिंता मोदी जी को थी, उन मोदी जी को जिनको 9 दिन तक एक लाइन का ट्वीट करना, एक लाइन का फोन करना, पहला फोन आपको याद है वर्ल्ड कप के अगले दिन किया था जब ब्रेकिंग न्यूज चलनी शुरू हो गई थी कि मोदी जी ने धामी को फोन किया, वह नौवां दिन था घटना का।
विपक्ष को डीह्यूमनाइज, डेमोनाइज किया जा रहा है। हम्म। हाँ। नौवा दिन। हम्म।
तो आप देखिए कि जो लोग इतने चुप थे और मान लिया था कि भाई दिवाली का दिन है, कुछ हो नहीं सकता, 3 दिन तक तो वहां कुछ हुआ ही नहीं।
हम्म।
और ये लोग जिन लोगों ने बचाया, दरअसल ये लोग मजदूर, जो Urmilesh जी कह रहे हैं, मजदूर मजदूर को बचाने पहुंचा और अपनी जान को जोखिम में डाल के दरअसल इन्होंने बचाया, क्योंकि आपकी टेक्निक और आपका जो सारा डिजाइन था, जो आपदा प्रबंधन होता है, वो तो पूरी तरह से फेल था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। दरअसल अब जो हम अपना तीसरा मुद्दा लेकर आ रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं लिंक्ड है हमारे पहले दो मुद्दों से। देश के उपराष्ट्रपति JagdeepDhankar, एक संवैधानिक पद राजनीतिक पक्षपात से ऊपर, मगर उनका बयान सामने उभर कर आता है कि जैसे महात्मा गांधी हुआ करते थे, मौजूदा युग पुरुष हैं प्रधानमंत्री NarendraModi. ये तुलना उन्होंने कैसे की? और सबसे बड़ी बात, संवैधानिक पद की मर्यादाओं को तार-तार करते बार-बार दिखाई दे रहे हैं JagdeepDhankar. क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगी भाषा।
अभिसार, ये लगता है कि शायद धनखड़ जी भी भूल गए हैं और सभी लोग भूल गए हैं कि उनका क्या पद है, उस पद की गरिमा क्या है और उस गरिमा के तहत वो क्या कहना चाहिए और क्या नहीं कहना चाहिए। मुझे लगता है कि पूरी की पूरी मशीनरी को इसी तरह से ऑपरेट किया जा रहा है कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ मोदी जी का प्रचार प्रसार करना है, उनको भगवान जैसा बनाना है। और मुझे लगता है बहुत जल्दी हम ये भी देखेंगे कि किताबों में जब शामिल होंगे मोदी जी तो धनखड़ सहित तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल पद पे लोग बैठे उसका पाठ करते हमें दिखाई देंगे। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि देश में जब आपातकाल लगा था 1975 से 77 के बीच में, तब एक देवकांत बरुआ था जिसने कहा था कि India is Indira, Indira is India. मगर आज आप देखें, आप जहां हाथ डालें आपको ढेरों देवकांत बरुआ मिलते हैं। JagdeepDhankar उनकी जीती जागती मिसाल है। यह सब क्यों हो रहा है? ताकि आप प्रधानमंत्री के कामों की आलोचना न कर सकें, उन्हें ईश्वर तुल्य बना देना, सिर्फ ईश्वर तुल्य, ईश्वर से बड़ा दर्जा दे दें। Urmilesh जी, क्या इस मुद्दे का पंच?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में और मौजूदा शासन में भी जो बड़े पदों पर बैठे लोग हैं, दरअसल उन्होंने एक अजीब तरह की मेथोडोलॉजी अडॉप्ट कर ली है जनता को एक तरह से जनता पर अपनी बात को इम्पोज करने का, अपनी गलत बातों को सच्ची बताने का कि भैया मोदी जी तो भगवान हैं, इनको चुनौती देने का, इनकी आलोचना करने का कोई अब मतलब नहीं रह गया है। मुझे लगता है लोकतंत्र के लिए सबसे खतरनाक ये घड़ी है।
भाषा, JagdeepDhankar वाला केस जो है बहुत दिलचस्प है। इन्होंने ये बयान दिया, हम जानते हैं। राज्यसभा के सभापति के तौर पर जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट उठाई जा रही थी तो आपको याद है कितना उग्र हो गए थे, बोलने लगे थे नहीं नहीं हिंडनबर्ग रिपोर्ट का जिक्र नहीं होगा, देश का अपमान नहीं होगा।
गुस्सा आ गया था, चेहरा लाल।
आपको याद होगा जब ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हुआ करते थे, सड़क पर उतर आते थे मानो भाजपा के कोई कार्यकर्ता हो, नेता हो। JagdeepDhankar जो जिसे कहते हैं जो नुकसान पहुंचा रहे हैं इस देश की संवैधानिक जड़ों को, वो अप्रत्याशित है।
और देखिए, मुझे लगता है कि ये भी एक एस्टैब्लिश किया जा रहा है, स्थापित किया जा रहा है कि दरअसल यह लोकतंत्र अब बदल गया है राजशाही में। तो हर व्यक्ति का काम है जो राजा के अंडर है या राजा से ऊपर भी दिखाई देता है, जैसे ब्राह्मण होते थे जो उनको शपथ भी दिलाते थे, वे सब उनका बुनियादी काम, बुनियादी क्वालिफिकेशन होता था कि आपको राजा का गुणगान करना है, राजा से सवाल नहीं, राजा का गुणगान। तो आप देखिएगा ऊपर से लेकर नीचे तक अभिसार, सारे के सारे लोग राजा यानी मोदी जी का गुणगान कर रहे हैं और मोदी जी भी उसी तरह से बिहेव करते हैं जब आते हैं। नई संसद में कौन आएगा कौन नहीं आएगा, राष्ट्रपति नहीं आएंगी क्योंकि उनके ऊपर फोकस हो जाएगा, वो एक आदिवासी महिला है।
हम्म, हम्म,
इस तरह के अनगिनत उदाहरण हैं और यही वजह है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी है उसको ताक पे रख दिया गया। धनखड़ जी का उपराष्ट्रपति बनना ही ये क्रम दिखा रहा है कि वो किस कैटेगरी किस वजह से बने, जो आपने उल्लेख किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो पहली चीज ही यही है कि आप संवैधानिक मर्यादा को दरकिनार करते हुए सिर्फ और सिर्फ भक्तगणों को स्थापित करते हैं और वो आपका गुणगान करते रहते हैं 24 घंटे।
Urmilesh जी और JagdeepDhankar कोई अपवाद नहीं है। आप राज्यपालों को देखिए जो जिस तरह से हिटमैन की तरह आज की तारीख में राज्यों को टारगेट किया जा रहा है। आप चलिए राज्यपाल को भूल जाइए, जजेस वो जिस तरह का महिमा मंडन करते हैं, हमारे सामने मिसाल है उसकी। यानी कि सबसे शॉकिंग कि साहब नो कूलिंग ऑफ पीरियड, आप रिटायर होते हैं, आप राज्यसभा पहुंच जाते हैं, आप रिटायर होते हैं, आपको आंध्र का गवर्नर बनाया जाता है, आप रिटायर होते हैं, आपको एनसीएलएटी का अध्यक्ष बना दिया जाता है।
सुप्रीम कोर्ट के ही जज हैं।
मतलब ये, ये आपका न्यू India है, ये अमृतकाल है।
देखिए देखिए जुडिशरी का हाल तो यह है, और वो भी टॉप जुडिशरी का आपने नाम लिया, अच्छा किया, Justice अरुण मिश्रा जी, उन्होंने क्या कहा था मोदी जी के लिए?
<laughs>
उन्होंने भी भगवान नुमा कुछ बात कही थी, मुझे
हम्म हम्म
हम्म।
एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कई दिन तक अंग्रेजी के कुछ अखबारों में बात छपती रही, टीवी पर हम बिल्कुल खामोश रहा।
हम्म
अनेक ऐसे लोग हैं। और राज्यपालों का, राज्यपालों की स्थिति ये है कि तमिलनाडु के राज्यपाल सुप्रीम कोर्ट की लगातार टिप्पणी के बावजूद दस विधायकों को लेकर बैठे रहे, दस विधायकों को, और एक को उन्होंने वो किया, फिर इसके बाद उन्होंने जिद की कि नहीं आगे नहीं बढ़ेंगे।
हम्म विधेयक हाँ।
सदन बैठा, सदन ने फिर से पास किया उन बिल को और फिर भेजा, अब फिर वो कुछ करना चाहते हैं। आई मीन इस तरह का, अब आरिफ मोहम्मद खान साहब वो तो पढ़े
बिल्कुल।
पंजाब और पंजाब?
<clears throat> वो तो पढ़े लिखे आदमी माने जाते हैं आरिफ मोहम्मद खान, लेकिन वहां भी उन्होंने वही खेल किया है।
हाँ और बगल में पंजाब भी है।
पंजाब, पंजाब पर तो सुप्रीम कोर्ट का बाकायदे फैसला आ चुका है। मैं समझता हूं कि पूरी संवैधानिक मर्यादा और मान्यताओं को उस उनकी धज्जियां उड़ा दी गई हैं। देखिए, दुनिया के कई मुल्कों में, केवल भारत की बात नहीं है, दुनिया में एक नया ट्रेंड चल पड़ा है कि जहां जहां डेमोक्रेसीज हैं और जहां जहां शासन तंत्र में एक छत्र राज यानी प्रचंड बहुमत आ गया है सरकारों का, वहां वहां के अनेक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लोग जो हैं तानाशाह की तरह बिहेव करने लगे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
डेमोक्रेसी से ऑटोक्रेसी की तरफ एक तरह से ट्रांजिशन, जबरन ट्रांजिशन करने का एक खेल पूरी दुनिया में चल रहा है। आप दुनिया के अनेक देशों को देख सकते हैं, हमारे आप टर्की को देख लीजिए, आप दूसरे अन्य कई देशों को देख लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है भारत भी उसी की दौड़ में शामिल हो गया है और सारे के सारे लोग इस पार्टी के सत्ताधारी दल के वो पूजा कर रहे हैं।
हम्म। और भाषा आप जानते हैं मुझे मुझे सबसे ज्यादा हंसी इस बात की आ रही है कि आप महात्मा गांधी से तुलना कर रहे हो, जिस महात्मा गांधी को आपकी पूरी विचारधारा आए दिन गाली देती है, आपकी विचारधारा गोडसे को हीरो बताती है, आप उस महात्मा गांधी से तुलना कर रहे हैं, आप मेरे गांधी से तुलना कर रहे हैं। वो महात्मा गांधी जिन्होंने इस देश को जब आजादी मिली थी तो वो किसी कोने में जो है उस आजादी में इसलिए शरीक नहीं हुए थे क्योंकि वो जानते थे यह आजादी अधूरी है, वो जानते थे कि देश बंटवारे की आग में बैठा हुआ
आग लग रही थी। हम्म।
दंगा हो चुका था, वहां दंगा चल
है।
हाँ।
रहा था।
जो अपने सिद्धांतों के लिए चौरी चौरा आंदोलन होता है वो आदमी कहता था नहीं मुझे ऐसी आजादी नहीं चाहिए। ऐसा शौर्य, ऐसी हिम्मत है इस देश में या इस पॉलिटिकल पार्टी में किसी में?
नहीं, लेकिन देखिए ये भी बड़ा मजेदार है अभिसार, कितना दुख हो रहा होगा उनको ये बोलने में कि इनकी तुलना मैं कर रहा हूं। मैं तो ये सोच रही थी कि मैं चेहरे को रीड करने की कोशिश कर रही थी कि धनखड़ जी को वाकई जब बोलना पड़ा होगा कि पिछली सदी के ये थे और इस सदी के ये हैं, तो दिल पे बड़ा पत्थर लग रहा होगा कि वो दीनदयाल जी का नाम नहीं ले पा रहे, वो सावरकर जी का नाम नहीं ले पा रहे, वो है ना।
हम्म। गोडसे साहब का। हम्म।
और गोडसे का नाम तो लेने में काफी मुश्किल हो जाती है, इंटरनेशनल विश्वगुरु का भी मामला है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो मुझे लगता है ये बात बिल्कुल साफ है अभिसार, मजबूरी में ही चाहे उनको मोदी जी को विदेश में जाके गांधी जी के आगे झुकना पड़े या जब जी ट्वेंटी करते हैं तो कोई और जगह नहीं मिलती है, उनको जाना पड़ता है राजघाट भी।
हम्म।
तो ये भी एक मजबूरी है कि सत्य और अहिंसा के जो पुजारी है, नाम तो आपको लेना ही पड़ जाता है।
हम्म।
अब ये बोल नहीं पाए, हो सकता है इंतजार करेंगे हम लोग 2024 तक का कि हो सकता है उसके बाद बोले कि उनको भी लांग दिया है और अब सिर्फ और सिर्फ या गांधी
हाँ। हम्म। अरे भाई, जो लोग ये कह सकते हैं कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, जब आप राम के ऊपर खुद को खड़ा कर सकते हैं, वेंकटेश्वरा के ऊपर खुद को खड़ा कर सकते हैं, स्वामी विवेकानंद के ऊपर खुद को खड़ा कर सकते हैं, तो फिर महात्मा गांधी भी क्या है, उनको भी पीछे किया जा सकता है।
जी जी तो इंतजार करते हैं तब तक।
हाँ बिल्कुल, इंतजार करते हैं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Urmilesh जी और भाषा, आप दोनों का। India Ki Baat में बस इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।